सेनमेग यी ओल्ड रोड पर ऐसे पौधे हैं जो अपना स्वरूप बदलते हैं चारों रितुओं में और ऐसे गर्म स्थान हैं जहां अंगिनत कहानिया बताई जाती हैं सेनमेग यी ओल्ड रोड पर विबिन स्थान आपका स्वागत करते हैं उदाहरन के लिए वेद्शाला जहां आप आसपास के द्रिशे देख सकते हैं विचित राकृतियों वाली चक्ताने एक ऐसा स्थान जहां खींतंतियां और कहानिया रहती हैं और एक आश्राय जहां लोग अपना पसीना और ठकांध हो सकते हैं इसके अलावा देवदार के जंगल और विबिन चोड़ी पत्ती वाले जंगल स्वस्थ हो रहे हैं इसलिए ये हमारी आखों और दिमाग को शुध करता है पुरानी पहाडी सड़क की शुरुआत में एक छोटी सी धारा बहती है और सुन्दर प्रकृती में यह एक शांतिपूर्ण व्रिश्य सामने आ रहा है सैनमेगी और रोड की विशेशताएं सरल लेकिन सुन्दर दिखने वाले हैं क्योंकि यह अपना अनोखा रूप बरकरा रखे हुए है मुझे लगता है कि यही कारण है कि बहुत से लोग दुबारा वापस आते हैं क्योंकि पहाडों में यह पुरानी सरक चारों और एक स्वच क्षेत्र शामिल है मुझे प्रदूशित वातावरण नहीं मिल रहा मूलता है यह सरक पहाडों द्वारा अवरुद थी तो यह और भी ज्यादा लगता है इन दिनों कई क्षेत्रों में काफी विकास किया गया है तो ऐसे कई क्षेत्र हैं जहां आसपास का पर्यावरण नश्ट हो चुका है सैन मार्ग यी पुरानी सरक प्राकृतिक पर्यावरण को अच्छे से संरक्षित किया है और अपना पूरूव स्वरूप बरकरार रखा ये हमें खूबसूरत ब्रिश्य दिखाता है सैन मार्ग यी पुरानी सरक की उल्लेख मिय विशेष्टा अच्छा सामंजस्य है पहाडों और एक जील का इसे एक अदबुद कॉम्बिनेशन कहा जा सकता है पहाडों और एक जील का ये हमें एक अदबुद ब्रिश्य प्रस्तुत करता है सैन मैग यी और रोल पर गाउंग का कोई अता पता नहीं है जहां लोग इकठा होते हैं और यह एक पुरानी सड़क है शान्थ प्रकृति में जटेल आदुने की युग में यह एक गर्म स्थान बन गया है बलकि कई लोगों का ध्यान अपनी और आकरशित कर रहा है हाला कि यह थोड़ा समय है आप पहार से बहने वाली धारा के एक ज्वलंत ग्रिश्य का आनंद ले सकते हैं इन दिनों कई क्षेत्रों में काफी विकास किया गया है तो ऐसे कई क्षेत्र हैं जहां आसपास का पर्यावरन नश्ट हो चुका है सैन्माक यी पुरानी सरक प्राकृतिक पर्यावरन को अच्छे से संरक्षित किया है और अपना पूल स्वरूप बरकरार रखा ये हमें खूबसूरत ग्रिश्य दिखाता है सैन्माक यी पुरानी सरक की उल्लेक निय विशेश्ता अच्छा सामंजस्य है पहाडों और एक झील का इसे एक अदबुत कॉम्बिनेशन कहा जा सकता है पहाडों और एक झील का ये हमें एक अदबुत ग्रिश्य प्रस्तित करता है सनमागी ओल्ड रोड, सनमालोंगी गिल, ग्रिहनगर गाम, स्थित है सोरांग गाव में, ओैसारी, चिलसे उंग मायं गोए सांगन, चुम्चे उंगुगडो, कोरिया ये है एक पुरानी सड़क है, जिसकी कुल लंबाई दस्री है, जो पहार से जुली हुई है, सैम मैगी का गाम ये है एक पैदल मार्ग है, जिसे बहाल कर दिया गया है, मानो पुरानी सड़क को चित्रित कर रहा हो, जो एक निशान की तरह बनी हुई है, अधिकांश पुराने सड़क खंडों को बनाने का एक पर्यावरन अनुपूर तरीका लकडी के समर्थन, डेख, ने यह नरकेवल पर्यावरन येक शती को कम करता है और प्राकृतिक सुन्दर्था को दर्शाता है जैसा है वैसा है, पुराने पहाडी रास्ते पर पहारों, पानी और जंगलों की सुन्दर्था एक पैसी जगह है जिसे गोएसन का मुख्या अकर्शन माना जा सकता है गोसान बान्द, जो पहली बार 1957 की शुरुआत में पूरा हुआ था विशुद्ध रूप से कोरियाय तक्नीट का उप्योग करना प्रतिकात्मक है ये क्शेत्र के लिए गौरव का विशय बन गया है बान्द के आसपास का क्शेत्र और भी अधिक मुयवान है क्योंकि ये एक अक्षुण प्राकृतिक पारिस्थिति की तंत्र को संरक्षित करता है सैन मैगी ओल रोड परियावरन अनुकूल निर्मान का उप्योग करके गोसैन बान्द के साथ बनाया गया है विदिया गोसैन बान्द जील के साथ मिल जाती है जो लोग संमागी ओल रोड पर जाते हैं वे कोरिया की प्राकृतिक सुन्दर्ता का आनंद ले सकते हैं बिना परिशान होई इस जगह से हर किसी को प्यार हो जाता है गोसैन प्षेत्र में आप जहां भी जाएं वहां कई घाटियां है ताजगी भरी हवाओं साफ पानी और हरे जंगलों के साथ ये गौरफ केवल गोए सेन के पास है इसे स्वच गोए सेन का प्रतिमिदित्व करने वाला ट्रेड मार्क माना जाता है जो कोई भी गोसान गया है वह जानता है कि ये देश में सर्वश्रेष्ट है इसकी स्वच्छता और प्राकृतिक वैभव अपने चरम पर है हर कोई इसे महसूस कर सकता है गोए सिन में सैन में गी और रोड नामक एक और प्रसिद स्थान का जन्म हुआ जारियों की खुश्बू के साथ ताजा पहारी हवा कोमर नदी से मिलती है हवा यदि आप उस रास्ते पर चलते हैं तो आप प्रकृत की द्वारा प्रस्तित अगर आप दोस्तों या परिवार के साथ मेंगे तो आपका दिल बहल जाएगा समकालिक चरनो द्वारा सैन में गी और रोड प्रमुख परियतक आकर्शनों में से एक देश भर में जाना जाता है